Hello everyone, welcome to my channel. Friends, आज हम ये बेडशीट का डिज़ाइन बनाएंगे। इस डिज़ाइन से हम बेडशीट, कुशन कवर या पिल्लो कवर या टेबल का कवर कुछ भी हम अपनी इमेजिनेशन से बना सकते हैं। इस डिज़ाइन को बनाना भी एकदम इजी तरीके से मैंने अपनी वीडियो में बताया है। बेडशीट का डिज़ाइन बनाना शुरू करते हैं। तो बेडशीट का डिज़ाइन बनाने के लिए ये मैंने कपड़ा लिया है। ये कपड़ा हमारा दो कलर का है। इस तरह से हम दो कलर का अपनी मर्जी से कपड़ा ले लेंगे। इस कपड़े की मैंने कटिंग कर ली है। तो ये कपड़ा हमारा यहाँ से दस इंच है और इस साइड से भी ये हमारा दस इंच है। दस बाय दस का ये हमारे दो ब्लॉक हैं कपड़े के। इस तरह से हम रखेंगे दोनों कपड़े। ये कपड़ा हमने इस तरह से रख लिया। सीधी साइड हमारी इस साइड आएगी और उल्टा हमारा इस साइड आएगा। अब हम यहाँ से लेके यहाँ पूरे में सिलाई करेंगे। ये सिलाई मैंने लगा दी है, चारों ओर से हमारी इस तरह सिलाई लगी है। अब इस तरह से हम एक स्केल लेंगे और यहाँ से हमें तिरछी लाइन लगानी है। एकदम हमारी सीधी आनी चाहिए ये लाइन। ये एक साइड से लगी है, दूसरी साइड से भी हम तिरछी लाइन इस तरह से ही लगाएंगे। ये तिरछी लाइन मैंने लगा दी है। इन लाइनों को हम अभी कट कर लेंगे। जैसे हमने ये लाइन लगाई है उसी तरह से हम कट कर लेंगे। ये लाइन मैंने काट दी है। अब ये भी हम इसी तरह काट लेंगे। ये कपड़ा हमारा इस तरह से कट चुका है। अब इस कपड़े को हम इस तरह से ऐसे सीधा करेंगे और यहाँ पे आयरन कर लेंगे सभी पीसीस पर। अब यहाँ पर मैंने प्रेस कर दी है। ये पीस हमारा इस तरह से बना है। ये कॉर्नर हमारे थोड़े थोड़े निकल आए हैं, इनको हम कट कर लेंगे। तो यहाँ पे हम बराबर रख के ऐसे कट करेंगे। सारे पीसेस के इस तरह से कट करके रेडी करते हैं। ये चार पीस हमारे रेडी हो गए हैं इस तरह से। अब हम इनको सेट करेंगे। जैसे ये पीस है हम इस तरह से लगाएंगे और ये हमारा ऐसे आएगा और ये वाइट इधर है तो ये हमारा पिंक इधर आएगा। ये लास्ट वाला पीस हमारा इस तरह से आएगा, ऐसे जैसे एक पिंक आएगा फिर वाइट पिंक वाइट, इस तरह से हमारा ये पीस ऐसे हो गए हैं। इनके अब हम सिलाई करेंगे। जैसे ये दो पीस है इनको हम यहाँ से ऐसे बराबर रख के सिलाई करेंगे और ये दो पीस हैं इनको भी यहाँ से सिलाई करते हैं। ये सिलाई मैंने लगा दी है। अब ये पीस हमारे दोनों जुड़ चुके हैं इस तरह से। इसके बाद हम ये दोनों पीस इस तरह से ज्वाइन करेंगे, लेकिन ज्वाइन करते टाइम हमें ये ध्यान रखना है ये जो दोनों सिलाइयां हैं हमारी एक दूसरे के बराबर आनी चाहिए, जिससे कि ये हमारे जो कॉर्नर हैं एकदम बराबर आएंगे। यहाँ पर सिलाई लगाते हैं। ये सिलाई भी मैंने लगा दी है। अब यहाँ पे हम प्रेस कर लेंगे। जैसे ये सिलाई है इसको हम खोल के करेंगे प्रेस इस तरह से दोनों सिलाइयों को।
अब यहाँ पर मैंने प्रेस कर दी है। ये पीस हमारा रेडी हो गया है इतना। अब हम थोड़ा और इसका यहाँ से कटिंग करेंगे। तो यहाँ से मैं टू एंड हाफ इंच पे निशान लगाऊंगी। इस साइड में भी हम टू एंड हाफ इंच पे निशान लगाएंगे। ये निशान हमारा टू एंड हाफ इंच पे लगा है, यहाँ भी मैंने लगा लिया है और यहाँ भी। तो यहाँ से हम एक सीधी लाइन लगा लेंगे, एकदम हमारा ये बराबर आना चाहिए। ये दूसरी साइड है, यहाँ भी हम लाइन लगाएंगे इस तरह से। ये लाइन मैंने लगा दी है, यहाँ से हम कट कर लेंगे ये साइड का भी। अब ये पीस हमारे कट चुके हैं। तो अब ध्यान से देखिए, अब हमारा एक मैजिक होगा जिससे ये सारा डिज़ाइन हमारा बदल जाएगा। तो ये हमारी जो प्लेस, ये स्ट्रिप्स है, इसको हम इस तरह से बदलेंगे और ये हमारी इस तरह से आ जाएगी। और ये बदलेंगे हम ऐसे, तो ये हमारी इस तरह से बन जाएगी। देखिए अब हमारा ये पूरा डिज़ाइन चेंज हो चुका है। अब हम इनकी सिलाई करेंगे। जैसे ये पीस है, इसको हम इसके साथ सिलेंगे, लेकिन सिलते टाइम हमें ध्यान रखना है ये सिलाई और ये सिलाई हमारी बराबर आनी चाहिए, तभी हमारा ये डिज़ाइन प्रॉपर आएगा। इस तरह से सिलाई लगाऊंगी। ये साइड में भी सिलाई लगाते हैं। ये सिलाई मैंने लगा दी है। अब हमारा पीस इस तरह से बन गया है, ये पूरा डिज़ाइन। तो यहाँ पे हम आयरन कर लेंगे। कि मैंने आयरन कर ली है यहाँ पर। अगर हमारा सिलते टाइम आगे पीछे थोड़ा थोड़ा कपड़ा हो जाता है यहाँ से, तो उसको हम कट कर लेंगे। ये हमारा एक पीस रेडी हो गया है। इसी तरह से हम एक और पीस रेडी करेंगे। ये पीस है, मैंने इसी तरह से रेडी किया है। ये दोनों पीस इस तरह से रेडी करेंगे। यहाँ पे हम ये एक पीस बना के यहाँ इतना हम कुशन कवर भी बना सकते हैं। तो यहाँ पे पट्टी लगा के और हम बड़ा कर सकते हैं हम, तो हमारा कुशन कवर बन जाएगा ये डिज़ाइन। अब इसकी हम जैसे बेडशीट बनाएंगे या क्विल्ट बनाएंगे तो ऐसे पीसेस हम इस तरह से ज्वाइंट करेंगे। जैसे ये हमारे दो पीसेस हैं, अब हमारा डिज़ाइन इस तरह से बदल जाएगा। जैसे दोनों को मैंने ऐसे रखा है, अब दोनों को ज्वाइंट करेंगे इस तरह से। तो यहाँ पे हम सिलाई लगाएंगे, लेकिन यही ध्यान रखना है ये जो हमारी सिलाइयाँ हैं एकदम बराबर आनी चाहिए, तभी हमारा डिज़ाइन बराबर आएगा। तो सिलाई लगाते हैं यहाँ पर। ये दोनों पीस यहाँ से मैंने ज्वाइन कर दिए हैं। अब ये देखिए हमारा ये जॉइंट एकदम बराबर आने हैं, तभी आएंगी जब हम कपड़े को बराबर रखेंगे। तो इस तरह से ये हमारा अलग से डिज़ाइन रेडी हो गया। अब इसी तरह से हम आगे आगे जोड़ते जाएंगे, जितना बड़ा हमें जैसे क्विल्ट बनानी है, जब बेडशीट बनानी है, उस हिसाब से हम रख लेंगे। यहाँ पर ये हमारा जॉइंट है, इसको हम आयरन कर लेंगे। ये सिलाई खोल के हमें आयरन करनी है इस तरह से।
आयरन करने से क्या हमारी फिनिशिंग एकदम अच्छी आती है। अब ये एक पीस हो गया है हमारा रेडी। ये मैंने एक और रेडी किया है, इसको भी हम यहाँ पे ऐसे लगाएंगे। तो ये ध्यान रखना है पिंक वाली साइड हमारा ये पिंक आना चाहिए। ये हमारा दूसरा पीस है, इसको भी हम इसके साथ यहाँ पे अटैच करेंगे। तो यही ध्यान रखना है, ये हमारी सिलाइयाँ जो हैं एकदम बराबर आनी चाहिए। तो यहाँ पर हम सिलाई लगाते हैं। ये हमारे दो पीस ज्वाइन हो गए हैं। इसके बाद में एक और पीस ये है, इसको भी ज्वाइन करेंगे यहाँ पर। जैसे हमने पहले पीस इस तरह से ज्वाइन किया है, ऐसे ही हम इसको भी ज्वाइन करते हैं। अब देखिए हमारे ये तीन पीस जुड़े हैं, एक दो तीन, इस तरह से डिज़ाइन बना है। ये देखिए कितना प्यारा हमारा डिज़ाइन लग रहा है। इसी तरह ऐसे ब्लॉक्स बना के हम आगे आगे ज्वाइंट करते जाएंगे। जितना बड़ा बेडशीट या क्विल्ट हमें बनाना है उतना बड़ा हम बना सकते हैं। इस मेजरमेंट में ये हमारा इतना बना है, यहाँ से 37 इंचेस है और इस साइड से ये हमारा 22 इंचेस है। मैं इतना डिज़ाइन बनाया है, इससे मैं टेबल का कवर बनाऊंगी। तो इसके लिए हमें साइड में भी कपड़ा चाहिए। तो ये मैंने ये स्ट्रिप्स काटी है वाइट कलर के कपड़े की। जैसे ये स्ट्रिप्स हमारी यहाँ से टू एंड हाफ इंचेस है और लंबे में हम इसके बराबर लेंगे। ये साइड और इस साइड लगाएंगे पहले, ये दोनों साइड में लगाएंगे हम आमने सामने पहले। तो ये स्ट्रिप्स है, जैसे इसको हम यहाँ पे ऐसे लगाएंगे, यहाँ पे सिलाई करेंगे और उसका भी हम सिलाई करते हैं। ये स्ट्रिप्स मैंने यहाँ पे लगा दी है और इस साइड में अब हम यहाँ पे लगाएंगे। तो यही हमारी टू एंड हाफ इंच की स्ट्रिप्स है। तो ऐसे ही हम लगाएंगे इस साइड में और दूसरी साइड में। ये पट्टी मैंने साइडों में लगा दी है। अब हम चाहें तो इस कलर की एक और पट्टी यहाँ पे लगा सकते हैं। अगर हमें इतना रखना है तो यहाँ पे हमें फोल्ड कर देना है इस कपड़े को, इस तरह से फोल्ड करके यहाँ पे चारों ओर सिलाई लगा लेनी है। अगर हमें इस तरह की लेस मिले तो हम लेस भी यहाँ पे लगा सकते हैं, क्योंकि ये हमारा टेबल का कवर है तो लेस हमारी बहुत अच्छी लगेगी। तो मैं इसको इसी तरह सिलाई लगा के फोल्ड कर रही हूँ। बाद में भी हम लगा सकते हैं कभी भी इस लेस को। तो यहाँ पे मैं ये सारा कपड़ा फोल्ड करके सिलाई लगाती हूँ। ये सिलाई मैंने लगा दी है चारों ओर में। अब ये हमारा टेबल का कपड़ा रेडी हो गया है। अब चाहे इससे कुशन कवर बनाएं या पिल्लो कवर बनाएं, या फिर हम क्विल्ट भी बना सकते हैं, बेबी क्विल्ट भी बना सकते हैं, कुछ भी अपनी इमेजिनेशन से बना सकते हैं। फ्रेंड्स, बेडशीट का डिज़ाइन हमारा बनके रेडी हो चुका है। वीडियो अगर अच्छा लगे वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। चैनल पे नए हैं तो बेल बटन भी दबा लें, जिससे कि मेरे अगले आने वाले वीडियो के नोटिफिकेशन आपको इजीली मिल जाएंगे। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।